हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको दे रेजिटन्ट ये 2011 की एक थ्रिलर हॉलिवड मुवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ ये मुवी हमेशा आपको आपके सीट के एच पर रखती है तो अंता इस वीडियो को ज़रूर देखेगा स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब से एक डॉक्टर है होस्पिटल की इयार डिपार्मेंट में काम करती है इसका मतलब कोई भी इमर्जेंसी जैसी एक्सिडेंट्स वगिरा ये सब उसे ही ट्रीट करने पड़ते है आज रात घराकर उसने सोने की कोशिश की पर उस सो नहीं पा रही थी अभी रिसेंटली उसके स सही से अपार्मेंट मिलने रही थी फाइनली एक जगा से उसे कॉल आया यह वो देखने के लिए कि वह हमारा और एक मेन कारेक्टर जिसका में मैक्स कर रहा था एक्चुली इस पूरी बिल्दिंग का उनर वही है जुलेट ने घर देखा तो बहुत ही वड़ा था तो उसे लगता है कि अफोर्ड नहीं कर पाएगी इसका रेंट बहुत ही कम है मैक्स से बुछती है कि इतना कम क्यूं मैक्स ने कहा कि यहां बहुत हीट होती है इस बिल्दिंग का स्ट्रक्चर उस टाइप का है बिल्दिंग के नीचे से अंडर ग्राउंड ट्रेंज भी जाती है इ जब यह सोती है तो बहुत ही डीफ स्लीप लेती है उसे कोई भी प्रॉलम नहीं होगा यह अपार्मेंट उसने फाइनलाइज कर दिये जुलेट का सामानवगरा मूग करने में मैक्स उसकी हेल्प करता है मूग करते वग जुलेट मैक्स के ग्रैंट फादर से मिलीए यह बह वह भी जुलेट नहीं करेगी इस अजीब सी मिटिंग के पाद जुलेट इस घर में मूव हो गई रात में अपार्मेंट में उसे बहुत ही अजीब लगता है जैसे कि उस पर कोई नजर रख रहा है यह उसका न्यू अपार्मेंट है तो शायद इसी वज़े से लग रहा है यह सोच कर वो इसे इग्नोर कर देती है अगली दिन जब वो घर आई तो उसके डोर के सामने कुछ गिफ्ट रखे हुए थे इसे लगा कि गिफ्ट मैक्स ने दिये है नेकसिन में जब वो फिर से काम पर थी तो उसकी फ्रेंड उसे बहाद चलने के लिए इन्वाइट कर द जूलेट ने इसके लिए मना कर दिया उसकी फ्रेंड उसे समझाती है कि उसने तुम्हें दोका दिया इस वज़े से तुम इतना डिस्टरब होने की जरुरत नहीं है इसका मतलब है जूलेट के रोमया ने उसे धोका दिया था धोका होने के बाद जूलेट खुद पर ही शक करती है उसे लगता है कि उसके लिए इनफ नहीं थी उसके फ्रेंड ने कहा क्यों घटी आदमी था तुम्हें उसके बारे में इतना सोचने की जरुद नहीं तुम्हें अब मुवाउन करना चाहिए जुलिएट जब घर पर आई तो मैक से मिलती है गिव्ट देने के लिए उस जुलिएट कहती है कि मैं जरा बीजी हूँ और वहाँ से चली गई अपनी फ्रेंड की बात मान कर एक दिन जुलिएट उसके साथ आर्ट गैलरी में गई हुई थी वही पर वो मैक से टक रहे जुलिएट मैक से जहती है कि हम घर तक वॉक कर सकते हैं मैक को भी उसके साथ होन में बात किये एक्चुली जुलिएट के पैरंट्स ट्रग एडिक्ट थे ऐसी कंडिशन में उसने एजुगेशन लिया और वो डॉक्टर बनी मैक स और जुलिएट है एक दुसरे से अच्छे खुल मिल रहे थे यह सब जुलिएट के एक्स ने देख लिया उसका नाम है जैक घर आने पर जुलिएट मैक स को किस करने लग गई मैक ज़रा दूर हो जाता है जुलिएट को इमेरस लगा कहती है इस शायद बुरा आइडा है वो एक टेनेंट है और ओनर के साथ अगर उसने कोई भी रिलेशनशिप रखी और कुछ गडबड होके तो उसे घर छोड़ना पड़ेगा रात में जुलिएट जब बात ले रही थी तो बात में ही एक होल है उस होल से उसे कोई देख रहा था उसे महसुस हुआ खिड़की के पास कोई है उसने जेक किया तो खिड़की खुली थी पर वहाँ कोई भी नहीं था नेक्स डे मैक जुलिएट को कॉल करता है कहता है कल हमारे बीच दरा ओकोर्ड हो गया आज मैं तुम्हारे लिए टिनर बनाता हूँ ये जुलिएट को अच्छा लगता है टिनर पर जुलिएट मैक्स कहती है कि तुम्हारी वज़े से इस बिल्डिंग में मुझे घर की तरह लग रहा है उसने से बुचा कि आज तक तुम्हारी शादी क्यों नहीं हुए मैक्स कहता है मैरी कभी सिरियस रिलेशनशिप थी ही नहीं वो हमेशा इस बिल्डिंग का खैल रखता है बाद में अपने ग्रैंट फादर का उससे कोई समझ सके ऐसा कोई कभी मिला नहीं इनका डिनर खतम होने के बाद ये फिरसे नजदी का रहे थे पर जुलिएट कहती है एक बैड आइड़ा है दोर बन करने के बाद फिरसे ओबन करकर वो बहार आ जाती है मैक्स भी उसका इवेट कर रहा था ये दोना अंदर जाकर बहुत ही हार्ट है मैक्स भी सब को समझ गया और यहां से चला जाता है अब इसके बाद हमें मैक्स के बारे हम पता चलता है वो जुलिएट को बहुत ही पहले से जानता था एक दिन जब वो अपनी ग्रैनफादर को लेकर होस्पिटल में गया था तो वही पर उसने जुलिएट को देखा जुलिएट उसे बहुत अच्छी लगी थी उसने नोटिस बोट पर देखा कि जुलिएट को एक अपार्मेंट जाई है इसी वाज़े से उसने खुच से कौल किया था उसे देखने के बाद हमेशा उस पर वो नज़र रख रहा था ये बिल्डिंग भी बहुत पुरानी और अजी बिल्डिंग है मैक्स एक्च्छल में वाल्स के पीछे से जुलिएट की पूरे घर को देख सकता है हमने प्रिवियस सीन में देखा कि जुलिएट को बात लेता हुआ वो ये देख रहा था ये और कोई नहीं तो मैक्स है जुलिएट को हमेशा लगता है कि उसके घर में कोई न कोई है तो एक्च्छल में मैक्स ही उसके घर में घुसाता है जब वो सो रही होती है तो उसमर नजर रखता है अल्ली दिन मैक्स जब ग्रैंटपा को मेडिसिन दे रहा था तो ग्रैंटपा गयते हैं मुझे तुम्हारा सब कुछ पता है तुम भी तुम्हारे फादर की तरह एक परवर्ट हो वो एक वीक आदमी थे तुम्हारी मदर बहुत ही ब्यूटिफुल थी पर उसका डिसीजन गलत निकला तुम भी तुम्हारी फादर की तरह ही वीक निकले इस कन्वेसेशन से में पता चलता है यह मैक्स जो जुलियट के साथ अब कर रहा है यही चीज उसने और भी लड़क्यों के साथ की है उसके ग्रैंड वादर इसके लिए उसे हेट करते है शायद मैक्स के फादर भी इसी तरह की चीज़े करते थे मैक्स को इन सब बातों से बहुत तकलिफ होती है अगली दिन उसने जुलियट का फिर से पीछा किया वाइन शॉब में उसे टकरा कर पिटेंड करता है कि उनका मिलना सिर्फ एक कोइंसिडन्स है जुलियट मैक्स से कल रात के लिए सौरी कहते है उसने का कि हमारी बिच रिलेशन्शिप होना एक गलत आई रहे है जाकर देखा तो नोटिस करती है कि वाँ हॉलो स्पेस है अगली दिन उसने मैक्स को इसके बारे में बताया यहाँ पर वाइन वगिरा रखने के लिए एक स्टार रूम था एक्च्वल में इस रूम से होकर मैक्स उसके घर में खुश सकता था जुलेट को अभी भी इसके बारे में पता नहीं इस रूम का काम करने के लिए मैक्स पूरा दिन इसी घर में रुका जुलेट की अलग-अलग चीज़े यूज करता है अबने आपको प्लीज कर रहा था जुलेट को उसका एक्स बॉइफरेंड जैक ये बहुत दिनों से मनाने की कोशिश कर रहा है आज उससे फिर से मैसेज करता है तो जुलेट उससे आज मिलने के लिए रेडी थी उनके लिए वो डिनर बनाने वाली है तो सब को सामान लेकर घर पर आई मैस का काम अब खतम हो चुगा था वो कहता है जो तुम्हें डिनर बनाने के लिए हेल्प कर सकता हो जुलेट इसे मना कर देती है मैस ने कहा कि हमारे बीच चल क्या रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा हम दोनों के रिलेशनशिप के शुरुवात ये तुमने की थी जुलेट उसे कहती है कि मैस ने कहा कि हम दोनों को डेट करना अच्छा एड़ा नहीं मैस कहता है अगर तुम मुझे छोड़ने वाली थी तो तुमें स्टार्ट ही नहीं करना चाहिए था इसके बाद वो यहां से चला गया जुलेट का जब ध्यान नहीं था तो मैक्स फिर से अपार्मेंट में पहुच गया था उसके सब मोबाइल वगरा सब कोज उसने चेक किया उसे जैक के बारे में पता चला वो अपार्मेंट में ही था तब ही जैक वहां पहुच जाता है जैक के पास एक छोटा सा डॉग है डॉग ने घर में मैक्स को देखा और वो बाग करने लगता है मैक्स जल्दी से यहां से भाग कया जैक ने जुलेट से सौरी कहा वो कहता है तुम्हारे बिना में बरबाद हो चुका हूँ वो उसे बहुत ही जादा मिस करता है जुलेट भी उसे कहती है कि मैं किसी के और के साथ नहीं हो सकती यह दोनों फिर एक दुसरे के साथ इंडिमेट हो जाते है जैक को मौर्निंग में जल्दी उड़ना था तो घर चला गया जुलेट ज़रा वाइन लेती है उसके बाद वो बेहोश होकर सो गई एक्चुल में हमेशा से मैं जुलेट की वाइन में ट्रग मिलाता है इसी वज़े से वो कभी भी रात में उटती नहीं उसके पास आकर उस पर नजर रख सकता है उसके साथ जो चाहें वो कर सकता है हर रात बेहोश होने की वज़े से जुलेट ज़रा लेट उटती थी उसके स्लिप भी कंप्लीट नहीं होती थी तो इस बात से वो डिस्टरब हो गई उसे रखता है कि उसके अपार्मेंट में कुछ ना कुछ तो गटवर्ड है उसने फिर अपने पूरे अपार्मेंट में हीड़न सेकूरिटी के मेर्स लगा दिये अगर अपार्मेंट में कुछ भी Jong होता है तो इसे नोटिफिकेशन आएगी इस cameras में night vision भी है याने कि अंधेरे में में उसे सब कुछ दिखेगा इन cameras के वारे में Max को कुछ भी पता नहीं था Max अपने grandfather का खैल रखते हो तंग आ गया था तो एक दिन drug का overdose करकर उन्हें हो मार डालता है Juliet और Jack ये regularly एक दूसरे से मिलने लग गये थे तो ये सब देख कर Max बहुत ज़्यादा जेलस हो गया Max Jack का पिछा करता है उसने सीडियो से उसे नीचे किरा दिया आज राद Max फेसे Juliet के पास आया उसके साथ intimate हो रहा था तभी Juliet की आग खुल जाती है वो इस बार उसे सिरीन से ड्रग कर देता है अगली सुबा जुलेट फिर से लेट हो चुकी थी उसने बेडरूम में सीरीन्स की उपर का कवर नोटिस किया उसे शक आता है वो अपना बलर्ड और यूरीन सैंपल हॉस्पिटल में जेक करने के लिए देती है यह अपर उसे पता जल गया कि उसे कोई ड्रग करता है जैक आज उसके अपार्मेंट में जाने वाला था तो जुलेट उसे कॉल करती है कहती है इबलीज वहाँ जाना मत पर जैक ने इसे पिक अप नहीं किया वो अपार्मेंट में सब चीज़े देख रहा था तभी उसे एक रस्ता मिल गया यह वही वे है जहाँ से मैक्स जुलेट के अपार्मेंट में इंटर होता है जैक जब यह सब देख रहा था तो मैक्स उसके पीछे ही था अब इसके बाद क्या हुआ यह हमें आगे पता चलेगा जुलेट जैक को ढूंड़ते हुए जल्दी से अपने अपार्मेंट में आ गई फिर वो कल रात का सेकुरिटी फूटेज अपने कॉम्पीटर पर चेक करती है उसने देखा यह मैक्स ने उसका कल रात रेप किया था वो बहुत ही जादा डिस्टरब हो गई तब ही मैक्स घर में इंटर हो गया उसके सामने दिखा नहीं सकती कि उसे सब कुछ पता चल गया है वो सावधान हो गई मैक्स को दिखाना नहीं चाहती थी उसे सब कुछ पता है मैक्स ने फेस से जुलिएट के लिए वाइन लाई है इस बार वो खुद भी इस वाइन को पी रहा था जुलिएट डिस्टरब दिख रही थी तो उसे वो पूछ लेता है जुलिएट कहती है आज कल मेरी नीन अच्छे से हो नहीं रही जुलिएट उठकर फोन लगाने की कोशिश करती है और मैक्स उसे फोन ले लेता है वो गयता है तुम उसे कॉल क्यों करना चाते हो उसने तुम पर चीट किया था मैक्स ने जुलिएट को बगड़ा और बेटने के लिए कहा जुलिएट डर गई थी पुछती है क्यों है कहा मैक्स से जुलिएट को ड्रक करने की कोशिश करता है यह उस सक्सेस्फुली कर नहीं पाया जुलिएट के हाद में एक चाको था इसे उसने मैक्स पर वार किया वो जल्दी से यहाँ से भागने की कोशिश कर दिया पर मैक्स ने पुरे घर को लॉक कर दिया था ड्रक की वज़े से उसे नीन ना है इसलिए उसने अलग-अलग गोली आ ली मैक्स फिसे घर के अंदर आ गया उसे बेड के पास पकड लेता है जुलेट जल्दी से उसे मार कर बात्रूम में छुप जाती है पात्रूम के मिरर से भी कुछ आवाज आ रही थी एक्चुली मिरर के पीछे मैक्स सब कुछ देख सकता था मिरर तोड़कर जुलेट को अंदर खिज लेता है जुलेट मिरर के इकास से मैक्स पर वार करती है इंटरल्स में से वो भाग रही थी मैस कहता है तुम यहासे नहीं बाग सकती है यहासे कोई भी नहीं बाग सकता जुलिएट ने आसपास सारे चीज़े देखी तुसे एग नेल पंचर मिल गया मैक्स उसे कही भी नहीं दिखता मैक्स उसे पगड़ कर नीचे किरा देता है वो जब उसके पास आया तो जुलिएट ने नेल्स उसके बॉड़ी में पंच करती है वो बहुत ही जादा हर्ट हो जुका था पर फिर भी उसका पीछा करता है जुलिएट भागते वागते एक स्टोर रूम में आ गई थी वही पर वो जैक की बॉड़ी पाती है जैक ने जब मैक्स का वेट होंडा था तब मैक्स ने उसे मार डाला मैक्स फिर से जुलिएट के पास बहुच गया था इस बार बहुत सारे वार करकर जुलिएट फाइनल उसे मार डालती है इसे के साथ इस मुवी का एंट हो गया दिखने में लोग कितने मी नॉर्मल लगे पर उसके अंदर क्या चल रहा है ये कोई भी बता नहीं सकता सावधान रहे सतरक रहे फिर से मिलेंगे Crime Patrol के और एक एपिसोड में तो आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल नोटिवेशन आएक उन्दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुविए के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखे